बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel stitchingtrend. आज हम बनाने जा रहे हैं खूबसूरत और स्टाइलिश ट्राउज़र डिज़ाइन। इस डिज़ाइन को आप स्लीव्स पे भी बना सकते हैं और शर्ट के दामन पे भी बना सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने आठ इंच पांचा लिया है और इसके लिए अब हम एक फैब्रिक स्ट्रिप लेंगे टू इंच का और इसको चारों तरफ से फोल्ड कर लेंगे और इस पे हम सिलाई लगा लेंगे। आपने ट्राउज़र की लंबाई तीन इंच कम रखनी है क्योंकि डिज़ाइन हमारा तीन साढ़े तीन इंच का होगा, तो उस हिसाब से फिर हमारा डिज़ाइन जो है वो उसमें सेट आ जाएगा और लेंथ एक्यूरेट बराबर आ जाएगी। तो ये देखिए यहाँ पे हम मैं टू टू इंचेस पे गैप पे मैं इन स्ट्रिप्स को काट लूँगी। इन तमाम स्ट्रिप्स को हम वन बाय वन काट लेंगे। ये डिज़ाइन हमारा टू पार्ट्स में बनेगा। आप चाहें तो एक पार्ट को भी फॉलो कर सकते हैं और दोनों पार्ट्स को भी बना सकते हैं क्योंकि दोनों पार्ट्स ही बहुत स्टाइलिश हैं। इसके लिए मैंने एक पेपर का पीस लिया है टू इंचेस का और दोनों साइड से मैंने एक एक लाइन ड्रॉ कर ली है हाफ हाफ इंच के फासले पर। अब इन स्ट्रिप्स को यहाँ पे इस तरह से लगाते जाएंगे कि दरमियानी फासला सिर्फ एक पैर का होना चाहिए और वन बाय वन ये तमाम स्ट्रिप्स हम इसी तरह एज़ it is लगाते जाएंगे। इसके अलावा भी मैंने स्ट्रिप की मदद से काफ़ी डिज़ाइंस बनाना सिखाए हैं। आप मेरे चैनल का विज़िट कीजिए, वहाँ पे ये तमाम वीडियोस आपको मिलेंगी। बहुत सी न्यू डिज़ाइंस के साथ, न्यू आइडियाज़ के साथ मैंने मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस अपलोड की हुई हैं। आप जाइए, विज़िट कीजिए और डिज़ाइंस वॉच कीजिए। इंशाअल्लाह बहुत ज़बरदस्त डिज़ाइनिंग आइडियाज़ आपको मिलेंगे। अब इसको कंप्लीट करने के बाद दूसरी साइड से भी इसी तरह ही टॉप स्टिच लगा देंगे। अब यहाँ पे हम एक डोरी लेंगे जिसकी लंबाई हम पहले नापते हैं क्योंकि डोरी की लंबाई जानना बहुत ज़रूरी है। बाज़ औक़ात बहुत मुश्किल पेश आती है कि अगर हमारे पास लंबाई नहीं होती। यहाँ पे हमारे पास डोरी की लंबाई सिक्सटी इंचेस है, लेकिन एहतियातन हम सेवेंटी इंचेस या सिक्सटी फाइव इंचेस ले लेंगे। अब इसको देखिए कि किस तरह से मैं एक को छोड़ के एक स्ट्रिप पे के नीचे से इसको गुजारूंगी और डिज़ाइनिंग करूंगी। एक साइड से हम इस तरह इसको मैनेज करेंगे और दूसरी साइड से अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से हमने लेकर चलना है। यहाँ पे साइड पे मैं आपको डिज़ाइनिंग दिखा रही हूँ कि किस तरह से हमने डोरी के साथ मुख्तलिफ़ किस्म के डिज़ाइन अपलोड किए हैं। आप इन डिज़ाइन को भी देख सकते हैं। बहुत खूबसूरत डिज़ाइंस हमने डोरी की मदद से क्रिएट किए हैं और डोरी बनाने का तरीका भी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा। अगर आप देखना चाहें तो वो भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे डोरी मैंने थिक डोरी ली है, थिन डोरी नहीं ली। आप डोरी बनाते वक्त आपने मोटी डोरी बनानी है तो उसकी मदद से ये डिज़ाइन बहुत खूबसूरत बनता है।
अब इसकी दूसरी साइड पे आप देखें, जिस स्ट्रिप के नीचे से हमने डोरी गुजारी थी उसके ऊपर से अब हमने लेकर चलना है स्टेप बाय स्टेप, और इसी तरह ये डिज़ाइन इस साइड से हमने कंप्लीट करना है। हमने यहाँ पे तीन लाइंस डोरी की दी हैं, आप चाहें तो चार लाइन भी दे सकते हैं। ये देखिए कंप्लीट हो गया डिज़ाइन, बहुत ही खूबसूरत बना है। अब मैंने बुकरम के कुछ पीसेस लिए हैं टू बाय टू इंचज़ के। अब मैं इस डिज़ाइन का दूसरा पार्ट बनाने जा रही हूँ। दो हिस्सों पे ये डिज़ाइन बनेगा। पहला हिस्सा हमने बना लिया है, अब दूसरा हिस्सा है। अब इन बुकरम के पीसेस को डबल फोल्ड कर लिया हमने। अब यहाँ पे दरमियान से मैं हाफ ऊपर से हाफ इंच छोड़ते हुए दरमियान से हाफ इंच चौड़ाई में इसको काटूंगी। ये देखिए इस तरह से ये हमारे पास शेप आ जाएगी। अब इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे फैब्रिक के ऊपर। अब इन दोनों डिज़ाइंस को ऊपर नीचे रखते हुए इनकी पहले ऊपर से सिलाई लगा देंगे तीनों साइड पे। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक की कटिंग करके नीचे से इसका जो फैब्रिक है वो उसको फोल्ड कर लेंगे किसी भी ग्लू स्टिक की मदद से, ग्लू की मदद से। अब इनके दरमियान वाला जो फैब्रिक है इनके कॉर्नर्स को अच्छे से कट्स लगा देंगे और तीनों साइड से हम इसको जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उनको मोड़ लेंगे और दूसरी साइड से भी हम ऐसा ही करेंगे, फैब्रिक को मोड़ लेंगे अच्छे से सफाई से। अब इसके कॉर्नर को सीधा करने के लिए भी तरीका देख लें कि एक पेन की मदद से या किसी नोकीली चीज़ की मदद से आप उसके ऊपर रखें और इसको सीधा कर लें। इस तरह से बहुत आसानी से जो इसके नोक्स हैं वो निकल आते हैं और फिंगर की मदद से इतनी आसानी से नहीं निकलते। अब इसको अच्छे से प्रेस कर लेंगे और ऊपर से टॉप स्टिच लगा देंगे। इसी तरह से तमाम डिज़ाइंस को हम बना लेंगे और ये हमारे पास कंप्लीट हो गए हैं डिज़ाइन। अब हम यहाँ पे दो मुख्तलिफ़ कलर में डोरी लेंगे। येलो कलर की डोरी हमने तीन इंच काटी है और ब्लैक कलर की डोरी हमने ढाई इंच काटी है। अब इन दोनों को ऊपर नीचे रखते हुए इनको अच्छे से इसकी ऊपर सिलाई लगा देंगे, सेट कर लेंगे। अब वन बाय वन इन तमाम डोरियों को हम इसी तरह एज it is ही सिलाई करके इसको टाइट कर लेंगे, बना लेंगे। अब हम इन दोनों डिज़ाइंस को जो पहले हमने डिज़ाइन बनाया है और अब ये जो डोरी वाला बनाया है, इनके दरमियान में हम ये डोरी रखते जाएंगे और इसका इस तरह से डिज़ाइन सेट करते जाएंगे। अब हम एक इंच से कुछ कम बुकरम का पीस लेंगे और इसकी लंबाई पंद्रह इंचेस है। अब यहाँ पे हम डिज़ाइन सेट करते हुए रखते जाएंगे इस तरह से वन बाय वन और इसके ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। बुकरम को हमने नीचे साइड पे रखा है और सीधी साइड जो है उसके ऊपर हम डिज़ाइन के सीधी साइड लगाते जा रहे हैं।
इसी तरह हम इस डिज़ाइन को वन बाय वन लगाते जाएंगे और इसको अच्छे से कंप्लीट कर लेंगे। अब हम एक फैब्रिक का पीस लेंगे, उसको इस डिज़ाइन के नीचे हम लगा लेंगे और इसको स्टिच कर लेंगे। अब इसको सीधा कर लेंगे और इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा देंगे। अब यहाँ पे ये दोनों डिज़ाइन हमारे तैयार हो गए हैं, दोनों पार्ट्स हमारे रेडी हैं। अब आप चाहें तो इन दोनों में से किसी एक पार्ट को भी बना सकते हैं। दोनों डिज़ाइन को अब हम जॉइन करेंगे। बुकरम वाला जो हमारे पास फैब्रिक था उसको हम उसके ऊपर लगाते हुए इसको अटैच कर लेंगे।
अब इसको उल्टा करते हुए इसके ऊपर तुरपाई कर लेंगे। मोड़ के कपड़े को अच्छे से तुरपाई कर लेंगे। अब हमने ट्राउज़र का जो बॉटम था वो लिया है और उसके ऊपर हम ये डिज़ाइन अटैच कर लेंगे। पहले एक सिलाई लगाएंगे।
अब इस डिज़ाइन को सीधा कर लेंगे और इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा देंगे। अब साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को ट्रिम करके इसको भी सिक्योर कर लेंगे और अगेन एक टॉप स्टिच लगा देंगे। बैक साइड से इसका पेपर रिमूव कर लेंगे। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का डिज़ाइन भी आपको बहुत अच्छा लगा होगा। डिज़ाइन अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब इसको यहाँ पे तुरपाई करते हैं और इस डिज़ाइन को कंप्लीट करते हैं। तो लीजिए, बहुत ही ज़बरदस्त और स्टाइलिश सा हमारा ट्राउज़र डिज़ाइन रेडी है। आप चाहें तो इसको शर्ट के बॉटम पे और इसके अलावा स्लीव्स पे भी ये डिज़ाइन आप ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत लगेगा। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त और न्यू डिज़ाइनिंग के साथ। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।